दस बारा दीन पहले यहां पे हमारे अडिशनल डीजी अंसरगर साब और आईजी जो ATS की यहां पे है निकेत कोशी साब इनकों इंपॉर्मेशन मिली ती यह इन्पॉर्मेशन में ऐसा पता चला थे की पुला की एक लड़की PRA-ESIS ACties में online social media के दोरे कारी रहता है यह इनपॉर्मेशन मिलने के बाद में यहां पे हमने टेकनिकल सोर्षेस और human सोर्षेस के दोरा यह लड़की को identify किया था यह लड़की को identify करने के बाद में हमने जब इनके पास में इनके family के सामने जब inquiry हमने की तो पता ऐसा चला कि यह 16 सल की लड़की है यहाँ पे पुना में एक repeated college है यह repeated college में 11 science में पढ़ रही है यह लड़की जो थी schooling जब इसका चल रहा था तो इसका schooling जो convent education हुआ था यह पह कर रही थी तो टीवी पे एक channel के दोरा जो documentary ECS के उपर दिखाई जा रही थी यह ECS के दोकमेंटरी देखने के बाद में इसको ECS के बारे में attraction तयार हो गया इसके बाद में वह अलग-अलग channel देखने लगी अलग-अलग channel देखते हैं अलजजिरयात तक वह पोच गई थी य स्री लंकान आदमी के contact में आ गई हो स्री लंकान आदमी के दोरा इसको जो ECS के जो ग्रूप से उसमें इसको include किया गया इसके खुद के WhatsApp अकाउंट है Twitter अकाउंट है इसके अलावा उसका Telegram अकाउंट था और Facebook अकाउंट था यह पिछले चार महने से कम से कम यह ECS activities में चाम इसको तरफ से कर लेगी यह मिलने के बाद में उसको ऐसा भी बताया गया था कि यहां पे अगर कुछ करना है यहां पे अगर तुमको बोला जाएगा कुछ करने के लिए उसके लिए भी तुमारी तयारी होनी चाहिए यह लड़की काफी उनके radicalization करने के बाद में काफी कु यहां के महराष्च्रगी DGP साब ने जो instruction दिये थे उसके तरफ अधिए प्रोग्राम कर रहे थे यह भी यहां पर पुना के मोलाना जै जो इसल्म के स्कॉलर्स है उनके यहां पर ले रहे थे और अभी भी यह लड़की को हमने डी एडिला इजिएचन करने के लिए उसके फैमिली के साथ में ये स्कॉलर्स और मौलाना जिसकी हिल्प लेके इसको यहां पर यहां से बाहर निकलने की कोशिश हमने चलू कर दी है आज तक हमको लाज आट दिन से कापी कुछ